दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल CEP Classes पर। आज मैं बात करने वाला हूँ सिलेबस रिडक्शन के बारे में। 2021-2022 का जो आपका ईयर है, इसमें क्या सिलेबस रिड्यूस होने वाला है उसके बारे में हम पूरी बात करने वाले हैं आज के वीडियो में। तो अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल के नोटिफिकेशन के साथ, ताकि आपको रेगुलर अपडेट इस चैनल पे आते रहें और आपको पता लगता रहे एक्चुअली में चल क्या रहा है हमारे कंट्री के अंदर बोर्ड एग्जाम्स को लेकर। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। लास्ट ईयर क्या हुआ था, देखो लास्ट ईयर कोविड की वजह से CBSE ने सिलेबस डेफिनेटली 30% के आसपास कम कर दिया था। अब 30% किस हिसाब से कम किया था वो कोई नहीं जानता, क्योंकि किसी चैप्टर में से कुछ टॉपिक, किसी चैप्टर में से कुछ टॉपिक, इस तरीके से उस सिलेबस को कम किया गया था। अब सवाल यह है कि अब जो सिचुएशन है वो भी तो बिल्कुल पिछले साल की तरह ही है और इस साल भी बच्चे ऑनलाइन क्लासेस ही ले रहे हैं। लास्ट ईयर ये फैसला लिया गया था क्योंकि बच्चे ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं, वो फिजिकली टीचर से कनेक्ट नहीं हो पाए थे, स्कूल में क्लासेस नहीं लगी थी, तो इस वजह से स्कूल को सिलेबस को कम करने को बोल दिया गया था। गवर्नमेंट ने डिसाइड किया, CBSE ने डिसाइड किया कि स्कूल में सिलेबस जो है students का वो कम कर दिया जाए। और देखो एक इशू और भी था, क्योंकि इंटरनेट फैसिलिटी हर जगह नहीं अवेलेबल थी, students शेयरिंग करके काम चला रहे थे चीज़ों का, तो बहुत सारी चीज़ें थी। नेट फैसिलिटी आज भी बहुत जगह पर ढंग से अवेलेबल नहीं है हमारी कंट्री के अंदर। तो अब सवाल यह है, क्या इस साल फिर दोबारा से सिलेबस कम किया जा रहा है? देखो उम्मीद यह है पूरी पूरी कि सिलेबस इस साल भी कम किया जाने वाला है, और उम्मीद ये भी है कि 30 से 40% सिलेबस इस साल भी कम हो सकता है। और मेरे हिसाब से ना सिलेबस कम किया जाना चाहिए, बिकॉज सिलेबस कम क्यों किया, किया जाना चाहिए, और कम तो करना ही चाहिए CBSE को, और जल्दी से जल्दी इस बारे में फैसला लेना चाहिए, क्योंकि अननेसेसरी अगर हम सिलेबस करवाने में वो टाइम ख़राब करेंगे जो सिलेबस आगे जाके रिड्यूस ही होना है। तो बेटर है ना कि CBSE जल्दी से ये डिसीजन ले ले और सभी को इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए कि कौन-कौन से टॉपिक डिलीट होने वाले हैं। मेरे हिसाब से जो सिलेबस लास्ट ईयर रिड्यूस किया गया था, आई थिंक उसी हिसाब से सिलेबस को बिल्कुल वैसे ही रिड्यूस किया जा सकता है। तो कम से कम अभी अगर आपको जल्दी से जल्दी पता लग जाएगा तो जो टाइम ख़राब होगा उन टॉपिक्स को अब पढ़ाने में कम से कम वो तो बच जाएगा ना। तो बेटर है CBSE को अभी ये डिसीजन ले लेना चाहिए कि क्या सिलेबस में से हटाना है। दो महीने बाद बोलेंगे सिलेबस में से हटाइए ये वाले टॉपिक्स, अब दो महीने तो बच्चे ने वो टाइम ख़राब कर लिया ना उन टॉपिक्स को पूरा करने में। तो इसीलिए मेरे हिसाब से सिलेबस रिड्यूस होने के पूरे पूरे चांसेस हैं जैसे लास्ट ईयर हुआ था। तो ये आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी होने वाली है जो बच्चे इस साल ट्वेल्थ और टेंथ क्लास में आए हैं, क्योंकि टेंथ क्लास के लिए भी सेम उम्मीद है कि सिलेबस रिड्यूस किया जा सकता है, बिकॉज कोविड की सिचुएशन अभी बेटर तो हुई है बट हम ये तो नहीं कहेंगे ना कि पूरी तरह से ख़त्म हो गई है। तो सिलेबस कट लगना इस साल भी तय है। बट हाँ, एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि CBSE ने अभी तक कोई भी ऑफिशियल डिसीजन इस पर नहीं लिया है, तो आप किसी बात पर बिलीव मत करना अभी कि हाँ सिलेबस रिड्यूस हो चुका है। सिर्फ ये मीडिया में खबरें हैं कि SYLLABUS REDUCED हो सकता है, और मैं भी ये मानता हूँ कि SYLLABUS REDUCED होना चाहिए जैसा लास्ट ईयर हुआ था, क्योंकि कोविड की सिचुएशन अगेन प्रॉब्लम तो वैसी की वैसी ही है। ठीक है, तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो शेयर कर देना और लाइक करना और कमेंट करे बिना मत जाना यार। ठीक है, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को अगर आप नए हो, क्योंकि मैं आपको ना रेगुलर अपडेट देता रहता हूँ जो आपके टेंथ और ट्वेल्थ एग्जाम से रिलेटेड चल रहा है अभी तक। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही है। Thank you so much for watching the video. See you in the next one.